हम पॉलिटिक्स इस तरह की है कि हमारे देश का युवाज दरदर की ठोकरे खा रहा है नौकरी ढूंडने के लिए बेरुजगारी बेरुजगार घूम रहा है दिल्ली के अंदर हमने बिजनस का महौल क्रियेट करने के लिए बहुत सारे कदम उठाएं इस बार का तो पूरा बजट ही एक तरह से दिल्ली में बिजनस का महौल क्रियेट करने के लिए नई उर्जा पैदा करने के लिए दिल्ली के बजट में बहुत सारे प्राबधान किये गए ख़िसर हे मार्केट्स को डेवलब किया जारा है कर दिल्ली बाजार बनाया जा झा रहा है तो कि अ कि उसी तरह से धिली के स्कूलों के अधर क्लासें चालों कि यारी धेरों बच्चे जो हैं वो अलग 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 छोटे-छोटे बिजनेस करना चालू कर रहे हैं यही business blasters program यही entrepreneurship classes अब colleges के अंदर भी शुरू की जाएंगी और colleges के अंदर भी बच्चों को डिगरी लेने के बाद नौकरी ढूंडने के बजाए अपना business करने के लिए उन्हें तàiयार किया जाएगा मांसिक तोर पे तयार किया जाएगा और college में पढ़ते पढ़ते भी वह इस दिशा के अंदर अपने छोटे-छोटे business ideas को तयार करना शुरू करेंगे उस के लिए उन्हें स्टार्ट अउप पॉलिसीज है उन सब को इकट्ठा करके उनके जितने भी अच्छे पॉइंट्स थे वो सारे अच्छे पॉइंट्स इसके अंदर हमने डाले हैं कि अगर दिल्ली के रहने वाले युवा दिली के अंदर कोई той बिंद्स चालू करना चाहते हैं, तो उनको दिल्ली सरकार पूरी तरह से मदद करेगी, हैंड होल्डिंग करेगी, उनको पैसे से भी मदद करेगी, और पैसे के अलावा भी कई तरह से मदद करेगी, पैसे से मदद करने में कई सारे चीजें हैं, जैसे मान लिजे वो किराये पे कोई ज उन तनखाओं के अंदर कुछ portion financial उसकी मदद कर सकती है वो अगर patent के लिए trademark के लिए copyright के लिए apply करता है तो जो उसकी fees लगती है वो वापस कर सकते हैं उसके जो internet charges आते हैं उसके अंदर दिली सरकार मदद कर सकती है दिल्ली के अंदर इनक्यूबेशन सेंटर्स लगाने के लिए fabrication labs लगाने के लिए ऐसे सेंटर्स जहां पर की बच्चे जाके अपना startup शुरू कर सके उनको इनक्यूबेशन सेंटर कहते हैं ऐसे center जो लोग स्थापित करेंगे उनको अलब तरह तरह से विट्टिय साहयता देंगे बिना guarantee के collateral free loan दिनाने में दिल्ली साहयता मदद करेंगी और एक साल के लिए interest free loan होंगे इस तरह की धेर सारी विट्टिय साहयता दिल्ली सरकार देगी लेकिन इससे ज्यादा बड़ी बात है एक बच्चा एक नौजवान युवा जब अपना नया बिजनस शुरू करना चाहता है तो वो 10% टाइम तो अपने बिजनस पे देता है और 90% टाइम वो इस पे देता है मेरे को GST के लिए प्लाई करना इंकम टैक्स डिपार्टमेंट जाना है ये सरकारी विभाग में जाना है मिरको ये कानून 90% टाइम वो इन चीजों के अंदर बिजी रहता है हमने ये तया किया और ये एक तरह से नई तरह की शुरूवात हो रही है कि हम धेर सारी एजनसी को प्रोफेशनल्स को हायर करेंगे पैनल बना देंगे उनका जैसे उसमें चार्टडby का पैंटल लॉर्व्ययर्स का पैनल एक्सपूर्ट्स का पैनल उनुमें से किसी के भी पास एक स्टर्टडप वाला बंदा जाके और उनकी मदद ले सकता है और वो मदद जो भी मदद देगा वो free होगी इसको दिल्ली सरकार उस chartered accountant को पैसा देगी तो इस तरह से किसी भी legal तरह के वो दिया जा सकता है start-up करने वालों को marketing करने में मदद दी जाएगी social media में मदद दी जाएगी patent या trademark कैसे file करने उसमें मदद दी जाएगी GST कैसे घबरना उसमें मदद दी जाएगी investors धूडने के लिए मदद की जाएगी loan लेने के लिए मदद की जाएगी अलग-अलग सरकारी विभागों से कैसे approval लेनी है इन सारी चीजों में धेर सारी चीजों में start-up करने वाले युवा को दिल्ली सरकार free में professional और अलग-अलग तरह की expert मदद प्रोवाइड करेगी यह सारी एजनसी जो है उसको free में मदद देंगी एक और बड़ी मदद उनको की जाएगी कि सरकार जो जो समान खरीदती है सरकार जो procurement करती है उसमें भी start-ups के लिए अलग एक सुविदा होगी उसमें जैसे procurement करते हैं हम कोई समान का तो हम कहते हैं इतने साल का experience होना चाहिए इतने साल पुरानी company होनी चाहिए इन सब चीजों में start-up के लिए हम धिलाई कर देंगे ताकि जो माल के अंदर कोई compromise नहीं होगा माल की quality में कोई compromise नहीं होगा लेकिन उसके अंदर हम उनको मदद करेंगे तो और जो बच्चे college में पढ़ रहे हैं दिली सरकार के college में कोई बच्चा पढ़ रहा है और वो कोई start-up करना चाहता है और पढ़ते पढ़ते उसने प्रॉडक्ट बनाया तो सरकार उसको अपनी पढ़ाई में दो साल तक की छुट्टी भी देने के लिए तयार है कि वो दो साल की छुट्टी ले अपना तयारी प्रॉडक्ट वगेरा पे 20 लोगों के task force उसमें 20 उसमें एक केवल government officer होगा उसमें थोड़े से लोग academics के होगे 10% और 85% लोग private industry के लोग होगे business के लोग होगे ये अगर कोई भी दिल्ली सरकार के start-up में policy में register करना चाहता है वो इस task force को apply करेगा और ये task force जो है फिर decide करेगी कि हमें इन्हें register करना है तो मुझे लगता है कि इस start-up policy के बाद बहुत बड़े स्तर के उपर दिल्ली में start-ups का boom आएगा और मैं उमीद करता हूं कि आने वाले समय में हमारे अपने दिल्ली से युवा जो है वो यूनिकॉन बनाएंगे बहुत बड़ी-बड़ी कंपनिया यहां से निकलेगी और तरक्की करेंगे आज दिल्ली की cabinet ने एक और बहुत एहम फैस्ता लिया वो यह कि दिल्ली में बहुत सारे लोगों को free बिजली मिलती है इसके लिए दिल्ली सरकार सबसीडी देती है बीच बिचे कई लोगों के मेरे पास सुझाव आते हैं कई लोगों के चिठी आती हैं कई लोगों से जब मैं मिलता हूं वो कहते हैं कि सर अच्छी बात है आप हमें free बिजली दे रहे हो लेकिन हमारे में से कुछ लोग जो है वो सक्षम है हम free बिजली नहीं लेना चाहते हैं हम आपकी सबसीडी नहीं लेना चाहते हैं आप इस पैसे को कहीं स्कूल अस्पताल बनाने के लिए इस्तेमाल कर लीजिए तो अब हमने तैय कि हम यह option देंगे हम लोगों से पूछेंगे क्या आपको बिजली की सबसीडी च अंदर उन्हीं लोगों को बिजली की सबसीडी दी जाएगी जिन लोग जो लोग बिजली की सबसीडी मांगेंगे बहुत बहुत शुक्रिया